Hello students, welcome to Unique Classes of RightWay. आज के अपने इस वीडियो में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं चैप्टर थ्री का फर्स्ट क्लास, और चैप्टर थ्री है pair of linear equations in two variables के बारे में। Pair of linear equations in two variables. जैसे मान लो आपने नाइन्थ क्लास में तो पढ़ा ही होगा व्हाट इज लीनियर इक्वेशन, लेकिन यहाँ पर हमें पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन के बारे में पढ़ना है। मान लो मैंने आपको दे दिया two x plus three y is equal to five, x minus two y minus three is equal to zero. तो देखना जरा यहाँ पर x की पावर कितनी है वन, y की पावर कितनी है वन, x की पावर कितनी है वन, y की पावर कितनी है वन, इसलिए हम इसको लीनियर कहेंगे और इसको भी क्या कहेंगे बताओ, लीनियर। यानी दोनों ही क्या है बताओ, लीनियर है। अब सिस्टम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक लीनियर इक्वेशन और ये दो लीनियर इक्वेशन है, तो पेयर हो गया, pair of linear equations in two variables. तो चैप्टर थ्री में हमें इसी टाइप के इक्वेशंस के बारे में पढ़ना है जिसमें हमें pair of linear equations given होगा और हमें इसका सॉल्यूशन निकालना है। तो बता दें सॉल्यूशन कितने टाइप से निकलेगा। सॉल्यूशंस जो है, पहला है ग्राफिकल मेथड, यही हम लोग करेंगे थ्री पॉइंट वन में ग्राफिकल मेथड। दूसरा है coefficient ratio method, coefficient ratio से भी पता लगा लेना, A one by A two, B one by B two, C one by C two निकाल करके फिर पता लगाना कि उनका नेचर क्या होगा, कोफिशिएंट रेशियो मेथड। थर्ड है, थर्ड है सब्सटीट्यूशन मेथड, सब्सटीट्यूशन मेथड। फिर है elimination method, elimination, elimination method. Elimination method के बाद है cross multiplication method, cross multi, cross multiplication method. तो इतने सारे मेथड पढ़ने हैं और जब ये पढ़ लोगे तो फिर लास्ट में रिड्यूसिबल टू लीनियर पेयर में आ जाएँगे। तो थ्री पॉइंट वन में हमें सिर्फ ग्राफिकल मेथड के बारे में पढ़ना है, बाकी सब आगे पढ़ेंगे हम लोग। तो थ्री पॉइंट वन जिसमें हमें पढ़ना है ग्राफिकल मेथड।
ग्राफिकल मेथड के पीछे का पता है लॉजिक क्या है कि अगर आपके पास दो लाइन है तो क्या-क्या केसेस हो सकते हैं। तो केस वन, अगर दो लाइन है, दो लाइन की बात क्यों कर रहे हैं, लीनियर है इसलिए इसका ग्राफ क्या होगा, लाइन ग्राफ। इसका भी क्या होगा, लाइन ही बनेगा ग्राफ पेपर पे, ठीक है। तो दो लाइन के साथ क्या-क्या केसेस हो सकता है, there may be three cases. पहला है कि दोनों लाइन ऐसे अलग-अलग इंटरसेक्ट करते हैं, इंटरसेक्ट करेंगे भी तो ओनली वन पॉइंट पे, तब हम कहेंगे ओनली वन सॉल्यूशन, जिसको हम यूनिक भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, यूनिक सॉल्यूशन भी कहते हैं, और एग्जैक्टली वन सॉल्यूशन भी कहते हैं, exactly one, exactly one solution. फिर है केस टू, दो लाइन के साथ क्या-क्या हो सकता है। दो लाइन अगर कट करेंगे भी तो सिर्फ एक पॉइंट पे, या फिर दोनों हर पॉइंट पे एक साथ हो जाए, इनको कहते हैं कोइंसिडेंट लाइंस। कोइंसिडेंट लाइंस, और इसको क्या कहते हैं बताओ, इंटरसेक्टिंग लाइंस। कोइंसिडेंट लाइंस में क्या होगा, इसमें इनफाइनाइट सॉल्यूशंस होंगे। सॉल्यूशन का मतलब ऐसा x और y का वैल्यू जो दोनों लाइन पे लाई करे, मतलब ऐसा पॉइंट जो दोनों लाइन पे लाई करे। तो यहाँ पर तो इनफाइनाइट पॉइंट्स होगा ना, एक लाइन में कितने पॉइंट्स होते हैं, इनफाइनाइट। और अगर एक ही लाइन पे दूसरा लाइन आ गया, एक ही लाइन पे दूसरा लाइन आ गया तो क्या हो गया, इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो जाएगा। नाउ सी, अब केस थर्ड में दो लाइन के साथ क्या-क्या हो सकता है, कभी सोचा है अपने इमेजिनेशन में? चलो दोनों लाइन पैरेलल हो सकते हैं। अगर पैरेलल होंगे तो किस पॉइंट पे दोनों एक साथ इंटरसेक्ट करेंगे, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं होगा। तो इस केस में हम कहते हैं नो सॉल्यूशन, मतलब इस केस में सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो किसी भी, अ, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस के केस में इन्हीं तीनों में से कोई ना कोई केस आ रहा होगा, ठीक है। तो ग्राफिकली तो हम लोग देख लेंगे, आगे चल के फिर एल्जेब्रिकली भी देखेंगे। तो अभी चलो ग्राफिकल ही सॉल्व करना है, तो अभी इन्हीं के बारे में सीखते हैं हम लोग। एक एग्जाम्पल है आपके बुक के बिल्कुल फर्स्ट पेज पे, जहाँ चैप्टर थ्री है वहीं पे इंट्रोडक्शन के नीचे है, Akhila went to a fair in her village. Akhila अपने विलेज में कहाँ जाती है बताओ? फेयर में जाती है। She wanted to enjoy rides on the giant wheel and play hoopla. वो दो चीज़ों में अपना मतलब इन्वेस्ट करना चाहती है। एक तो जो बड़े-बड़े व्हील नहीं होते उस पे चढ़ना चाहती है और हुपला गेम खेलना चाहती है। हुपला मतलब रिंग फेंको और जिस चीज़ को कम्प्लीटली सराउंड कर लेगा वो चीज़ आपकी हो गई।
के हुपला का मीनिंग भी समझाया हुआ है, चलो अच्छी बात है। Game in which you throw a ring on the items kept in a stall and if the ring covers any object completely you get it. अब ठीक है, the number of times she played hoopla is half the number of rides she had on giant wheel. मतलब मान लो अगर दस बार वो झूला झूली है तो हुपला कितनी बार खेली है? फाइव टाइम्स, क्योंकि हुपला का नंबर जो है वो हाफ है जायंट व्हील से। If each ride cost rupees three, यानी राइड का कॉस्ट है रुपीज़ थ्री, एक बार जायंट व्हील पे राइड करने का कॉस्ट है rupees three, and a game of hoopla cost rupees four. Hoopla का गेम जो है वो कितना कॉस्ट कर रहा है बताओ? Rupees four. How would you find the number of rides she had and how many times she played hoopla provided she spent rupees twenty? उसके पास है कितना पैसा खर्च करने को? रुपीज ट्वेंटी। तो पूछे कि कितनी बार वो जायंट व्हील चढ़ी होगी और कितनी बार हुपला खेली होगी। तो इसको हम लोग चलो सॉल्व करते हैं। Let number of number of rides be X and नाम है अखिला एंड प्लेड हुपला कितनी times? Played hoopla Y times. Then एक स्टेटमेंट दिया था जिसको हमने पढ़ करके बस नज़रअंदाज कर दिया। फिर से आते हैं। The number of times, third line है, the number of times she played hoopla is half the number of rides, यानी y जो है वो किसका हाफ है? X का हाफ है। तो y is equal to x by two, पहला इक्वेशन मिल गया। अब दूसरा है कि अगर उसने x राइड लिए हैं तो एक राइड का थ्री है तो पूरा कितना हो गया? थ्री एक्स। एक हुपला का अगर फोर है तो y टाइम्स हुपला खेला है तो फोर वाई, और पूरा कितना पे कर दिया? ट्वेंटी। लेकिन ये दोनों इक्वेशन अभी प्रॉपर फॉर्म में नहीं है तो इनको प्रॉपर फॉर्म में लाना पड़ेगा, इनको प्रॉपर फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो देखना जरा, ये टू उधर जाएगा तो two y is equal to x, ये हो जाएगा three x plus four y minus twenty is equal to zero. इसको थोड़ा और हम लोग कर सकते हैं, x minus two y is equal to zero. तो हमारे पास दो इक्वेशंस आ गई, x minus two y is equal to zero, this is first equation, and what is second equation? Three x plus four y minus twenty is equal to zero. अब दोनों के लिए हमें ग्राफ बनाना है, ग्राफ तो बनाना आता है ना।
Yes sir.
यहाँ पर करेंगे एक्स वाई, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो।
Yes sir सुन रहा हूँ सर।
अब देखना जरा, अगर x ज़ीरो करेंगे तो y भी ज़ीरो और y ज़ीरो कर देंगे तो x भी ज़ीरो, तो यहाँ पर फ़ायदा नहीं हो रहा है। किसी भी लाइन के लिए एटलीस्ट हमें कितने पॉइंट की ज़रूरत होती है? टू पॉइंट्स की ज़रूरत होती है। किसी लाइन के लिए हमें कितने पॉइंट्स की ज़रूरत होती है? एटलीस्ट टू पॉइंट। तो जब x ज़ीरो है तो y भी ज़ीरो, अगर x वन है तो y कितना हो गया, निकाल लें जरा, one minus two y is equal to zero, two y is equal to one, तो y is equal to one by two, यानी कि ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब इस लाइन के लिए भी हम लोग करेंगे एक्स वाई ज़ीरो ज़ीरो। जब x ज़ीरो करेंगे तो y कितना हो जाएगा, फाइव, और y ज़ीरो करेंगे तो x कितना हो जाएगा, ट्वेंटी बाई थ्री, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। अब जरा ग्राफ हम लोग स्केच करेंगे, मुझे बता सकते हो x की वैल्यू मैक्सिमम कितनी है, zero one six point six seven, और y की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, five. One two three four five six seven, और इधर y की वैल्यू कहाँ तक जानी है, one two three four five. देखो तो जरा, पहला पॉइंट है ज़ीरो ज़ीरो, ले लिया ज़ीरो ज़ीरो, दूसरा पॉइंट है वन और ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो इससे पास करने वाले लाइन की इक्वेशन बना लेंगे हम लोग। आप रूलर से करोगे तो एग्जैक्ट आएगा, ये आ गया। What is equation of this line? X minus two y is equal to zero. दूसरे वाले लाइन के लिए पॉइंट्स कौन कौन से है, zero five six point six seven, लगभग इतना। इन दोनों को ज्वाइन कर दो, इन दोनों को ज्वाइन कर दो, थोड़ा सा कुछ ऐसे आएगा, like this way. What is equation of this line? Three x plus four y is equal to twenty, और ये मिलेगा कहाँ पर बताओ, इस पॉइंट पे। तो इसका केस जो है वो क्या है, इंटरसेक्टिंग लाइंस है। इंटरसेक्टिंग लाइंस, अगर आप सारा स्केलिंग प्रॉपर लोगे, मतलब प्रॉपर डिस्टेंस पे अगर रूलर के हेल्प से करोगे तो ये आपका पॉइंट आएगा फोर टू।
So the solution is, so x is equal to 4 and y is equal to 2। तो ग्राफिकली हमें यही करना होता है, ग्राफिकली हमें यही करना होता है कि जो भी इक्वेशंस बनते हैं उन इक्वेशंस को हमें प्लॉट कर देना होता है, वो एक स्ट्रेट लाइन आ जाता है। और स्ट्रेट लाइन बनाना हमने नाइन्थ क्लास में बड़े अच्छे से सीखा हुआ है। एक बार एक्स जीरो, एक बार वाई जीरो। इस केस में वो नहीं लग रहा था तो एक बार एक्स जीरो, एक बार एक्स वन डाल दिया। बस दो पॉइंट की जरूरत होती है क्योंकि एक किसी भी लाइन के लिए एटलीस्ट दो पॉइंट पता हो तो हम यूनिक लाइन ले लेते हैं। अब इसके बाद है next example, example 2। Romila went to a stationery shop and purchased 2 pencil. जाहिर सी बात है जब ग्राफिकल में 3 केस होंगे तो एग्जाम्पल भी कम से कम कितने होंगे, 3 होंगे। तो अभी आप अपने पेज नंबर 42 पे देख सकते हो। Romila went to a stationery shop and purchased 2 pencil and 3 erasers. तो 2 पेंसिल, कितने पेंसिल सर्च किए बताओ? 2 pencils and 3 erasers. 4 rupees 9 और पे कितना किया बताओ? Rupees 9। Her friend Sonali saw the new variety of pencils and eraser with Romila. Sonali ने न्यू वैरायटी ऑफ पेंसिल और इरेजर देखा and she bought 4 pencils. Romila ने, ये था Romila and her friend Sonali. Sonali ने कितने पेंसिल्स परचेज किए बताना? 4 पेंसिल एंड 6 इरेजर्स और ये कितने हैं रुपीज 18 के लिए। Represent this situation algebraically and graphically, मतलब एल्जेब्रिकली और ग्राफिकली इस सिचुएशन को हमें रिप्रेजेंट करना है, यानी इक्वेशंस बनाने हैं और फिर इसके ग्राफ बना करके हमें डिस्कस करना है। तो यहाँ देखो, let price of each pencil be x and of each eraser be y. Then एक पेंसिल का अगर x है तो 2 पेंसिल का कितना लग रहा है, 2x। एक अगर इरेजर का y है तो 3 इरेजर का कितना लगा, 3y, और ये हो गया रुपीज 9। अब सोनाली का बिल बनेगा तो four x plus six Y is equal to rupees eighteen. अब ये भी क्या आ गया, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन, एक ये है और एक ये है, तो ये हो गया हमारा पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस।
Pair of linear equations. तो इसको सॉल्व करने का तरीका वही है, ग्राफ बनाओ। पहले वाले लाइन के लिए एक ग्राफ बना, पहले टेबल बनाते हैं, फिर एक दूसरे वाले के लिए टेबल बनाते हैं। एक्स वाई, नाउ सी, अगर x ज़ीरो डालते हैं तो y की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री, और अगर y ज़ीरो डालते हैं तो x की वैल्यू कितनी आ गई, फोर पॉइंट फाइव और ज़ीरो। यहाँ पर x और y, अगर x की वैल्यू ज़ीरो डालते हैं तो y कितना आ गया, थ्री, y की वैल्यू अगर ज़ीरो डालते हैं तो एटीन बाई फोर यानी कि फोर पॉइंट फाइव। तो ये तो मुझे कुछ कुछ ना सेम लग रहा है, ज़ीरो थ्री पॉइंट यहाँ भी और यहाँ भी ज़ीरो थ्री, यहाँ फोर पॉइंट फाइव ज़ीरो, यहाँ भी फोर पॉइंट फाइव ज़ीरो। जब दोनों सेम आ रहे हैं तो लाइंस भी क्या होंगे, सेम ही होंगे। देख लेते हैं, x की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव तक जानी है तो one two three four five, one two three four five. तो देखना पहले वाले लाइन का मिलेगा ज़ीरो थ्री यानी ये वाला पॉइंट एंड फोर पॉइंट फाइव zero यानी ये वाला पॉइंट, दोनों को ज्वाइन कर दिया। थोड़ा सा इसको इरेज कर देते हैं, ये दिक्कत है, लाइक दिस वे ज्वाइन कर दिया। तो इस लाइन की इक्वेशन क्या है, two x plus three y is equal to nine. अब दूसरे कलर से दूसरे लाइन की इक्वेशन ड्रॉ कर रहे हैं हम लोग, तो ज़ीरो थ्री और four point five zero, so the line will be coincident lines, दोनों एक ही लाइन है। और इसकी इक्वेशन क्या है, four x plus six y is equal to eighteen. तो हम क्या लिखेंगे, द लाइंस आर कोइंसिडेंट। तो कितने ऐसे पॉइंट है जहां पे दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स, इसलिए यहाँ पे सॉल्यूशन भी क्या होगा, इनफाइनाइट। सॉल्यूशन मतलब x और y की वैल्यूज जो इन दोनों को एक साथ सेटिस्फाई करेंगे। तो देखो तो जरा, लाइंस आर कोइंसिडेंट, हेंस इस केस में क्या मिलेगा, infinite number of solution, infinite number of solutions. Clear?
अब एक है एग्जाम्पल थ्री, मेरे ख्याल से ये लास्ट ही एग्जाम्पल होगा, हाँ, क्योंकि तीन केस ही हमें 3.1 में करने हैं। इसमें दे रखा है two rails are represented by the equation, two rails are represented, दोनों की इक्वेशन दे रखी है x plus two y minus four is equal to zero and two x plus four y minus twelve is equal to zero. तो देखना पहले जब इसमें लाइन की इक्वेशन ही दे रखी है तब हमें किस बात की देरी है, हम इक्वेशन बनाना शुरू कर देंगे, मतलब टेबल बनाना। यहाँ पर x ले लेंगे, यहाँ पर y, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो, यहाँ भी x, यहाँ y, यहाँ ज़ीरो, यहाँ ज़ीरो। जब x ज़ीरो लेंगे तो y की वैल्यू कितनी आ गई, टू। जब y ज़ीरो लेंगे तो x की वैल्यू कितनी आ गई, फोर। फिर इसमें जब x की वैल्यू ज़ीरो लेंगे तो y कितना आ गया, थ्री। और जब y ज़ीरो लेंगे तो x कितना आ गया, सिक्स। तो अब इन लाइंस को ड्रॉ करना है। x की वैल्यू कहाँ तक जा रही है, सिक्स और टू तक ही जाना है, ठीक है। और ये आ गया, देखना ज़ीरो फोर ज़ीरो सिक्स, तो one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight, one two three four five six. तो देखना पहले वाले लाइन की इक्वेशन है x ज़ीरो और y टू, x ज़ीरो और y टू, ये पॉइंट मिल गया ना। और दूसरा पॉइंट है फोर और ज़ीरो, यानी कि ये वाला पॉइंट। अब इन दोनों लाइंस को बड़े आराम से ज्वाइन कर देंगे। And what is equation of this line, x plus two y is equal to four. अब दूसरे वाले लाइन पे जरा गौर करो तो वो है ज़ीरो थ्री से और सिक्स ज़ीरो से, सिक्स ज़ीरो और फाइव ज़ीरो, नहीं ठीक है सिक्स ज़ीरो। अब अगर आप इन दोनों को ज्वाइन करोगे तो what is equation of this line, two x plus four y is equal to twelve. दोनों पैरेलल नहीं दिख रहे, दोनों कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। तो लिखेंगे लाइंस आर पैरेलल। ज्योमेट्रिकली देखा तो lines are parallel, hence no solution exist.
Hence no solution exist, कोई सॉल्यूशन नहीं होगा इसका, ठीक है, नो सॉल्यूशन एग्जिस्ट। तो हम लोगों ने तीनों केस देख लिए जब लाइंस पैरेलल होंगे और कोइंसिडेंट होंगे और इंटरसेक्टिंग होंगे। इंटरसेक्टिंग वाले में एक बार और चलते हैं, वहाँ पे वेरिफिकेशन मुझे बताना है। इंटरसेक्टिंग में अगर वेरिफिकेशन पार्ट करना हो, वेरीफाई योर सॉल्यूशन, तो एक बार एक्स और वाई जो आया है उसको इसमें डाल करके देखो, तो four minus two into two क्या आ रहा है, फोर माइनस फोर जीरो आ रहा है, सही है। फिर इसमें पुट करके देखेंगे तो आप पूरा लिखोगे three into four plus four into two minus twenty को सॉल्व करेंगे तो फोर थ्री जो twelve plus eight minus twenty is equal to zero. तो हाँ सही है, मतलब जो भी एक्स और वाई की वैल्यू आई है फोर और टू, वो दोनों इक्वेशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये था हमारा 3.1 का कॉन्सेप्ट। अब थोड़ा एक्सरसाइज का भी क्वेश्चंस कर देते हैं। एक्सरसाइज 3.1 में क्वेश्चन नंबर 1 हमें दे रखा है, Aftab tells his daughter 7 years ago. Aftab ने कहा कि 7 years ago I was 7 times as old as you were. 7 times as old as you were. तो इस टाइप के क्वेश्चन में हमें मान लेना चाहिए लेट दो ही पर्सन है, let age of Aftab be Y and of daughter, daughter का कितना मान लिया, daughter be Y, uh, X, daughter be X. Then, then पहला जो उनका स्टेटमेंट है कि seven years ago, seven years ago, तो सेवन इयर्स अगो आफ्ताब का क्या हो जाएगा बताओ, वाई माइनस सेवन, और उसके डॉटर का एज कितना हो जाएगा, एक्स माइनस सेवन। तो सेवन इयर्स अगो आफ्ताब का एज हो जाएगा वाई माइनस सेवन और डॉटर का हो जाएगा एक्स माइनस सेवन। इन्होंने कहा है कि seven years ago I was seven times as old as you were, यानी seven times of daughter age. Aftab का जो एज था वो सेवन टाइम्स था डॉटर का एज। ठीक है, ये एक इक्वेशन हो गई। आगे इन्होंने कहा है three years from now I, मतलब आज से तीन साल बाद, I shall be three times as old as you will be. तीन साल बाद की बात हो रही है, यानी उसके फादर का ईयर हो जाएगा वाई प्लस थ्री एज हो जाएगा और डॉटर का एज कितना हो जाएगा एक्स प्लस थ्री। तो बोल रहा है तब मैं सिर्फ तुम्हारे एज का थ्री टाइम्स मेरा एज होगा।
Represent this situation algebraically and graphically. तो एल्जेब्रिकली तो हो गया, बस इसको सॉल्व करना है, कर दो। y minus seven is equal to seven x minus forty nine, तो seven x minus y, seven x minus y is equal to, now see seven x minus y, ये सेवन एक्स माइनस वाई और ये फोर्टी नाइन को उधर लेकर के जाएँगे तो फोर्टी नाइन में से सेवन जाएगा तो फोर्टी टू बचेगा। This is our first equation. अब सेकेंड इक्वेशन के लिए हम लोग इधर करेंगे y plus three is equal to three x plus nine, तो ये हो जाएगा three x minus y, y उधर गया और नाइन इधर आएगा तो three minus nine is minus six. अब दोनों को सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने तो आता ही है हमें, इसमें तो हम लोगों की मास्टरी हो चुकी है। दोनों के लिए बॉक्स बना लेंगे ग्राफ के लिए, एक्स वाई एक्स वाई। अब एक्स जीरो डालोगे तो वाई कितना मिलेगा, माइनस सिक्स, और वाई जीरो डालोगे तो एक्स कितना मिलेगा, सिक्स। फिर एक्स जीरो डालोगे वाई जीरो डालोगे, जब एक्स जीरो डालोगे तो वाई मिलेगा सिक्स, और वाई जीरो डालोगे तो एक्स मिलेगा minus two. Y minus six तक जा रहा है, ठीक है ना। सी one two three four five six, और ऊपर में जाना है y में पॉजिटिव सिक्स तक भी जाना है। अच्छा, तो थोड़ा सा और अलग टाइप का ग्राफ बनाना पड़ेगा। One two three four five six, one two three four five six, one two three four five six. Now see, अब x zero और y minus six, मतलब ये वाला पॉइंट मिल गया एक, और दूसरा पॉइंट क्या मिला, जीरो माइनस सिक्स लोकेट कर लिया। अब सिक्स जीरो करना है, तो this will be six zero. इन दोनों को ज्वाइन करते हुए लाइन खींच दिया और इस लाइन की इक्वेशन हो गई seven x minus y is equal to forty two, seven x minus y is equal to forty two. दूसरा वाला लाइन है जीरो सिक्स और माइनस टू जीरो, तो जीरो सिक्स का मतलब ये हो गया और माइनस टू जीरो यानी one two minus two zero. इस दोनों को स्केच करते हुए, ठीक है, ये तो थोड़ा ना सी एक जगह मिस्टेक हुई है। जब हमने x zero डाला तो y की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस फोर्टी टू, यानी x zero डाला तो यहाँ पर माइनस सिक्स ना होकर के माइनस फोर्टी टू आएगा, यानी x zero और y minus forty two, x zero और y minus forty two, यानी ये वाला पॉइंट हमें हटा देना है। काफ़ी नीचे होगा, काफ़ी नीचे होगा। सपोज करो ये है माइनस फोर्टी टू, तो यहाँ से ऐसे लाइन जाएगा, ठीक है। और अब आपको देखना है कि दोनों कहाँ पे मिलते हैं। वैसे तो इस पे मैंने सही ढंग से स्केलिंग नहीं लिया है, अगर सही ढंग से स्केलिंग लोगे तो फिर वो भी आ जाएगा, x और y भी आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है अब हमारा question number two. The coach of a cricket team buys three bats, three bats purchase करता है, सिक्स बॉल्स परचेज करता है, कितने के लिए, थर्टी नाइन हंड्रेड के लिए। Later she buys another bat and three more balls, and three more balls. तो बाद में वो खरीदती है कितना, another bat and three more balls of same kind for thirteen hundred rupees. Another bat यानी वन बैट और थ्री मोर बॉल्स के लिए सिर्फ कितना पे करती है, थर्टीन हंड्रेड। तो हमें इसको अलजेब्रिकली शो करना है, तो अलजेब्रिकली में हो जाएगा नाउ सी, अब एक बैट का अगर x मान लेते हैं, एक बॉल का y मान लेते हैं, तो three x plus six y is equal to कितना है, थर्टी नाइन हंड्रेड। और वन बैट का हो गया x प्लस थ्री बॉल का कितना हो गया, थर्टीन हंड्रेड। तो ये हो गया फर्स्ट इक्वेशन, ये हो गया सेकेंड इक्वेशन, और इन दोनों को अब हमें सॉल्व कर देना है। तो ये वाला काम तो आप खुद भी कर ही सकते हो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री। इसको अब ग्राफ बना करके सॉल्यूशन आपको खुद निकालना है। अभी हम सिर्फ आपको हेल्प कर रहे हैं, हिंट दे रहे हैं इक्वेशन बना करके। The cost of two K G of apples, two K G of apples and one K G of grapes, one K G of grapes on a day was found to be one sixty rupees. After a month the cost of four K G of apples and two K G of grapes कितना कॉस्ट कर रहा है, rupees three hundred. Represent this situation algebraically and this one. तो एक के जी एप्पल का अगर x मान लेते हैं, एक के जी ग्रेप्स का अगर y मान लेते हैं, तो कितना हो जाएगा, two x plus y is equal to one sixty, four x plus two y, क्योंकि एप्पल का टोटल वेट हो गया फोर एक्स और ग्रेप्स का टोटल कितना हो गया two y is equal to three hundred.
अब सॉल्व करना है हमें इसको अल्जेब्रिकली भी और ग्राफिकली भी, तो ग्राफिकली देखेंगे तो x y zero zero, next one is x y zero zero. जब x ज़ीरो है तो y की वैल्यू कितनी हो गई 160, और जब y ज़ीरो है तो x की वैल्यू कितनी हो गई 80, और इसमें जब x ज़ीरो है तो y की वैल्यू कितनी हो गई 300 बाई टू यानी कि 150, और जब y ज़ीरो है तो 300 बाई फोर यानी कि 75। कितने का स्केलिंग लेना चाहोगे? Y की वैल्यू 160 तक ले जानी है, 160 और उधर x की वैल्यू 75 तक और 150 तक भी ले जाना है, तो 50 50 का स्केलिंग ले लो, 50, 100 और 150। इधर भी ले लेते हैं 50, 100 और 150। तो पहला है x ज़ीरो और y 160, दूसरा है x एटी ज़ीरो, इन दोनों को क्या करेंगे बताओ, ज्वाइन कर देंगे। तो ये पहले वाले लाइन की इक्वेशन हो गई two x plus y is equal to one sixty. Second वाला जो लाइन है वो x ज़ीरो और y one fifty, x seventy five यानी एग्जैक्टली मिडिल में, ये एटी था ना, ये आ गया, ठीक है। तो लगभग लगभग इस तरीके से आ गया two x plus y is equal to one sixty, और अगर टू कॉमन ले लेते हैं थ्री हंड्रेड आ रहा है ना, हम्म, वन सिक्सटी, तो लगभग लगभग पैरेलल है, लेकिन पैरेलल एग्जैक्टली होगा नहीं, कहीं ना कहीं तो मीट करेगा ये, तो एग्जैक्ट ग्राफ में तो मिलेगा ये। ये है 160 और यहाँ पर है दिस। तो इसका जो सॉल्यूशन है ना बेटर वे में, बेटर वे में सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन मिलेगा। इसका बेटर वे में क्या मिलेगा, सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन। बेटर वे में सब्सटीट्यूशन और एलिमिनेशन एग्जैक्ट वैल्यू भी निकाल करके दे देगा और उसको कोई गलत नहीं ठहरा सकता। ग्राफ में क्या है कि हम लोग अभी रफ ग्राफ बना रहे हैं, तो कहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा एग्जैक्टली हम उस पॉइंट को लोकेट नहीं कर सकते। और अभी अगर हम इसकी वैल्यू भी निकाल करके बतला दें एक्स और वाई की, तो आप कहोगे मैम अभी ये मेथड तो आपने पढ़ाया नहीं। इसलिए ग्राफ बनाना तो हमें आता है, ग्राफ में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और जब वैल्यू निकालना आएगा तो वैल्यू भी पता लग जाएगा कि ये ग्राफ कहाँ पे मीट करने वाले हैं, तो हम वहीं पे जाकर के दोनों ग्राफ को क्या कर देंगे, टच करा देंगे।
तो 3.1 का बेटर सोल्यूशन हो सकता है पॉइंट ढूँढने के लिए इंटरसेक्शन वाला, कि हम लोग 3.2 और 3.34 ये सब कर ले। तो इतना ही था हमारा 3.1 में। अब आगे 3.2 में फिर इन्हीं तीनों केसेस का कोफिशिएंट के टर्म्स में देखेंगे, ठीक है। कौन कौन से केसेस? तो जब लाइंस इंटरसेक्ट करेंगे, जब लाइंस पैरेलल होंगे और जब लाइंस क्या होंगे, कोइंसिडेंट होंगे। इन तीनों केसेस का हम लोग ग्राफिकली तो देख चुके हैं, अब इसका कोफिशिएंट के टर्म्स में देखेंगे। मतलब एक ये वाली लाइन होती है ना, A one x plus B one y plus C one is equal to zero, A two x plus B two y plus C two is equal to zero. तो इन तीनों का थ्री कंडीशंस निकालेंगे, ये नेक्स्ट क्लास में आपको मिलेगा। तो अभी तक के लिए इतना ही, तो फिर मिलते हैं हम लोग अपने आप नेक्स्ट क्लास में।